आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त, हेल्दी और मुंह में घुल जाए इतना टेस्टी गेहूं के आटे का स्वादिष्ट modak. जैसा कि आप जानते हैं गणेश चतुर्थी आने वाली है, तो इसलिए गणेश जी का स्वागत करने के लिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उनके मन पसंदीदा modak की recipe, जो कि सिर्फ तीन चीजों से झटपट बनकर तैयार हो जाती है। तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें और recipe पसंद आए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूं। अगर आपको आज की recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस के ऊपर रखेंगे कढ़ाई और इस कढ़ाई में हम डालेंगे करीब एक कप यानी कि 200 ग्राम देसी घी। यहाँ पे आप घी की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। सारे घी को हम इसमें डाल देंगे और इसी में से हम दो चम्मच घी साइड में रख देंगे। इस घी का हम क्या करेंगे इसी वीडियो में मैं आपको बाद में बताऊंगी। घी गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा और इस आटे को आप मेजरमेंट से देखेंगे तो ये भी करीब 200 ग्राम है। यहाँ पे आप इसे बनाने के लिए कप या कटोरी सेट करें ताकि आप सारा मेजरमेंट उसी से करें। और इस तरीके से चलाते हुए हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, तभी जो गेहूं के आटे का स्वाद और फ्लेवर है उभर कर आता है। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर भूनेंगे तो ये जल सकता है, उससे आपके modak में कड़वापन आ सकता है। और इस आटे को हमें तब तक भूनना है जब तक कि इस आटे में से सौंधी सी खुशबू नहीं आने लगे। Modak तो आपने बहुत सारे फ्लेवर के खाए होंगे, लेकिन एक बार आप इस aate ke modak को जरूर ट्राई करें और ये modak की recipe आपको बहुत पसंद आएगी। तो जैसे जैसे आप इसे भूनते जाएंगे वैसे वैसे जो आटा है वो घी को सोखता जाएगा और जब आटा इस तरीके से घी को सोख कर लेगा तो वो इस तरीके से भूनते भूनते भरभरा दिखने लगेगा। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो हमारा आटा है बिल्कुल दानेदार दिख रहा है और लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इसे पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया है और आटा भी हमारा करीब करीब साठ परसेंट तक भून गया है। इस समय अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे आप अपने मनपसंद का कोई भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच बारीक कटा हुआ बादाम, एक चम्मच जाएगा बारीक कटा हुआ काजू, एक चम्मच डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ पिस्ता। वैसे तो यह आटे का modak काफ़ी हेल्दी होता है, लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल देंगे तो ये और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इसमें ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं या फिर ड्राई फ्रूट्स को स्किप करना चाहते हैं। तो लगातार हम इसे चलाते हुए पाँच मिनट तक और भूनेंगे। इस समय इसमें ड्राई फ्रूट डालने का रीज़न ये है कि ड्राई फ्रूट्स भी अच्छी तरीके से भूनकर क्रंची हो जाता है। तो जब आप इस ड्राई फ्रूट को खाएंगे तो जो ड्राई फ्रूट्स का क्रंचीपन है बहुत ही अमेजिंग लगता है। और इस समय हम इसमें डालेंगे वो दो चम्मच घी जो हमने बचाकर साइड में रखा था।
घी यहाँ पे आप इस modak में अपने टेस्ट के हिसाब से और अपने सहूलियत के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आप घी को बहुत ज़्यादा खाना पसंद नहीं करते तो आप घी को स्किप भी कर सकते हैं। तो घी डालने के बाद भी हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे और इस तरीके से चलाते हुए हमें आटे को गोल्डन होने तक भूनना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारे आटे का कलर है वो बिल्कुल गोल्डन हो चुका है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो आटा हमारा भुनकर रेडी हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। कढ़ाई को गैस से नीचे उतार लेंगे और इस तरीके से आटे को चलाते रहेंगे। क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म है तो हमारा आटा जल सकता है। आटा हमारा हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसके लिए हम आटे को इसी तरीके से थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमें आटे को पूरा ठंडा नहीं करना है, क्योंकि बाकी सामान मिलाते समय आटा हल्का सा गर्म होना चाहिए। फ्लेवर के लिए हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर आपको किसी भी सुपरमार्केट या किराने की दुकान में आसानी से मिल जाता है। और अगर आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने अपने वीडियो के नीचे दिया हुआ है। इसे और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप गुड़। आप यहाँ पे गुड़ की जगह पे खांड या फिर भूरा भी ले सकते हैं। तो गुड़ को मैंने यहाँ पे इस तरीके से कद्दूकस करके लिया है, ताकि जब हम गुड़ को आटे में डालें तो अच्छी तरीके से आटे में मिक्स हो जाए। अगर जो आपका आटा है हल्का सा गर्म होगा तभी आपको गुड़ मिलाने में आसानी होगी, क्योंकि गुड़ जब आटे में पिघलेगा तभी तो modak की अच्छी सी बाइंडिंग होगी। आप चाहें तो गुड़ की चाशनी बनाकर भी इसे बना सकते हैं। गुड़ डालने के बाद आप इस तरीके से इसे हाथों से मसल मसल कर भी मिक्स कर सकते हैं, जैसा कि मैंने किया है। तो इस तरीके से आप इस मिक्सचर को हाथों में दबाकर देख लें। अगर इस तरीके से मुट्ठी में मिक्स बंध रहा है तो समझ जाइए कि जो आपने इसमें गुड़ डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपको लग रहा है कि मिक्स अच्छी तरीके से हाथों में नहीं बंध रहा है तो आप इसमें एक से दो चम्मच घी और डाल सकते हैं, जिससे कि इसकी बाइंडिंग काफ़ी अच्छी तरीके से हो जाती है। और अब हम बनाएंगे इसके modak. अब हम यहाँ पे लेंगे किस तरीके का मोल्ड। मैंने यहाँ पे प्लास्टिक का modak मोल्ड लिया है, आप चाहें तो सिलिकॉन या एल्युमिनियम का भी ले सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इन तीनों को आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने अपने वीडियो के नीचे दिया हुआ है और ऑनलाइन ही आपको बड़ी आसानी से मिल जाता है। तो मेरे पास यहाँ पे प्लास्टिक और एल्युमिनियम दोनों तरह के मोल्ड हैं, तो इस एल्युमिनियम वाले मोल्ड से हम इसे बनाकर तैयार करेंगे, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। इस तरीके से मिक्स को डालते जाएं, इसे चारों तरफ से दबाते जाएं, ताकि जो इसका शेप है बिल्कुल क्लीन निकले।
आप चाहें तो इसके बीच में काजू बादाम की स्टफिंग कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने इसे बिल्कुल सिंपल और सादा बनाया है। तो इस तरीके से दबा दबा कर हम इस मोल्ड को भर लेंगे और सारे मोल्ड को हम इस तरीके से क्लीन कर देंगे। और अब हम धीरे से मोल्ड को खोलेंगे और modak को बाहर निकाल लेंगे। तो ये लीजिए, हमारा पहला गेहूं के आटे और गुड़ का modak बनकर तैयार हो गया है। और आप देख सकते हैं कि ये जितना देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी है। तो इस तरीके से हम दूसरे modak को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। इसे इस तरीके से दबा दबा कर भरना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसी से उसका शेप बनता है। और ये देखिए, हमने दूसरे modak को भी बनाकर तैयार कर लिया है। और बाकी के modak को भी हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि बहुत ही कम खर्च में हमने कितना सुंदर modak बनाकर तैयार किया है। अगर आप modak को बिल्कुल बाजार जैसा खूबसूरत दिखाना चाहते हैं तो आप इसके ऊपर चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं, जिसका लिंक मैंने अपने वीडियो के नीचे दिया हुआ है। और हल्का सा इसके ऊपर इस तरीके से केसरी कलर लगा दें ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। सजाना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप जैसे चाहें वैसे इस modak को सजा सकते हैं। और आप इसे जिसे भी प्रसाद के रूप में देंगे उसे पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसे आटे से बनाया है, क्योंकि ये देखने और खाने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और टेस्टी है। तो इस तरीके से आप इस गणेश चतुर्थी नई नई recipe को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ गणेश चतुर्थी एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये recipe मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।